पिछला वीडियो जो था उसने Circular Queue का एक बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन दिया और आज के इस वीडियो को देखने के बाद Circular Queue कोड तो आप लोग कर ही लोगे, लेकिन चीज़ें इतनी आसान बन जाएंगी ना कि आप खुद कहोगे यार इतनी आसान तो कभी थी ही नहीं। तो यार स्टार्ट करता हूँ जल्दी से इसी चीज़ को, और यहाँ पर मैं करूँगा क्या कि Circular Queue आप लोगों को बताऊँगा किस तरह से आप लोग कोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी आप लोगों को बताता हूँ कि Circular Queue जल्दी से एक बार और, ठीक है, कि क्या था कॉन्सेप्ट क्या था। तो देखो हमने Circular Queue में क्या देखा था कि यार एक एरे है, ठीक है, ये एरे बिल्कुल इसी तरह का एरे है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ज़रा इसको ऐसे करके मिटा देता हूँ, इस एरे को मैं ज़रा साफ कर देता हूँ, और साइज़ दोनों एरे का सेम रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये वाले एरे को ही मैं नीचे लिखना चाहता हूँ। और यहाँ पर मैं ज़रा ये भी हटा देता हूँ, और मैं अभी आप लोगों को बस ये बता रहा हूँ कि Circular Queue क्या होता है, हालांकि मैं बता चुका हूँ लेकिन एक बार और, ठीक है, बहुत ही जल्दी, बहुत तेज़, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सेवन है, इलेवन है, ट्वेल्व है, ठीक है। तो देखो ज़ीरो पे सेवन है, इलेवन है, ट्वेल्व है, और ये डॉट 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 करके कहाँ तक जा रही है इंडेक्स मेरी, नौ तक जा रही है, ठीक है। तो मेरी ये नौ तक जाएगा, ये मेरा एरे नौ तक जाएगा, ठीक है। तो ये एरे था मेरे पास। मुझे प्रॉब्लम क्या पड़ रही थी कि अगर मेरा जो फ्रंट पॉइंटर है वो यहाँ पर है, माइनस वन पर है फ्रंट पॉइंटर अगर मेरा, तो दिक्कत ये जा रही थी मेरे को कि मैं अगर इसको यहाँ पर लेकर आऊँगा, फिर यहाँ पर लेकर आऊँगा, फिर यहाँ पर लेकर आऊँगा, और फ्रंट पॉइंटर को मैं आगे कब बढ़ाऊँगा, फ्रंट वाला जो मेरा, इनफैक्ट ये पॉइंटर नहीं है, इसको पॉइंटर बोला जाता है क्यू की भाषा में, बट मैं बता दूं फिर से ये पॉइंटर नहीं होता है, ये एक इंटीजर वैल्यू होती है जो कि इंटीजर को, इंडेक्स को स्टोर करती है, ठीक है। तो एफ अभी मेरी माइनस वन है, फ्रंट मेरा माइनस वन है, इसको मैं आगे बढ़ाता जा रहा हूँ, बढ़ाता जा रहा हूँ, बढ़ाता जा रहा हूँ। कब बढ़ाता जा रहा हूँ? जब मैं क्यू में से एलिमेंट्स को निकाल रहा हूँ, क्योंकि निकलते हैं एलिमेंट्स क्यू में से फ्रंट से। मैंने आपको बताया था कि एक काउंटर की तरह समझ लो, आ, मैंने आप लोगों को पहले बताया था बहुत अच्छी तरह से कि यार काउंटर की तरह समझ लो, जो काउंटर है हमारा, आ, उसमें लोग लगे हुए हैं यहाँ पर, और लोग निकलते जा रहे हैं, निकलते जा रहे हैं, निकलते जा रहे हैं आगे से और पीछे से आते जा रहे हैं, ठीक है। ये था हमारा पॉइंट पूरा Circular Queue का। अभी हमने क्या किया, इस एरे को ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो ये जो एरे है इसको हमने एग्जैक्टली इसी एरे को हमने इस तरह से लिख दिया, सेम एरे है उसको हमने ऐसे लिख दिया उल्टा करके घुमा के, ठीक है, यानी कि इसको लपेट दिया वापस इसी में, और ये एक सर्कुलर एरे बन गया। हमने देखा था कि हम क्या कर सकते हैं, हम कॉन्सेप्ट यूज़ कर सकते हैं सर्कुलर इंक्रीमेंट का। सर्कुलर इंक्रीमेंट का कॉन्सेप्ट क्या था, I plus one percent size. तो हम I is equal to I plus one percent size करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से हम जब नाइन पे इंक्रीमेंट लगाएंगे तो हम ज़ीरो पे आ जाएंगे वापस से, ठीक है। तो इस तरह हम गोल गोल इस क्यू को यूज़ कर सकते हैं और इसके सारे एलिमेंट्स को यूज़ कर सकते हैं, एक एलिमेंट हमारा खाली रहेगा, ठीक है। सबसे पहले, सबसे पहले बात करना चाहूँगा एक ऑपरेशन की जिसका नाम है enqueue, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ void enqueue, और ये जो enqueue ऑपरेशन है इसमें क्या होगा, ये क्या लेगा, एक तो मेरा जो स्ट्रक्ट Q स्टार Q मेरा लेगा और एक इंट वैल लेगा, जो भी मैं, ये वैल क्या है, वैल क्या है, वैल वो वैल्यू है जो कि मैं डालना चाहता हूँ। किस में डालना चाहता हूँ, वैल वो वैल्यू है जो कि मैं डालना चाहता हूँ इस Queue के अंदर। और कहाँ से डालूंगा मैं, पीछे से, ठीक है, क्योंकि Queue में आप आगे से नहीं डाल सकते, आपको वैल्यूज़ को पीछे से ही इंसर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या करूँगा, चेक करूँगा कि क्या ये Queue फुल तो नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये फुल है तो मैं enqueue नहीं कर सकता। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा इफ़, मैं कहूँगा Queue का जो रेयर है, जो Queue का रेयर है प्लस वन, आप देखते जाओ मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ Queue का rear plus one percent queue का साइज। ये मैंने क्या कर दिया, आपको यार ये क्या कर दिया, rear plus one percent size मैंने किया। क्यों किया, क्योंकि मैं नेक्स्ट एलिमेंट देखना चाहता हूँ क्या है। अगर मैं ये लिखूंगा Q R plus one percent queue size, तो मैं अगर वन पे हूँ तो ये चीज़ टू हो जाएगी, टू पे हूँ तो ये चीज़ थ्री हो जाएगी, थ्री पे हूँ तो ये चीज़ फोर हो जाएगी एंड सो ऑन। नौ पे हूँ तो ज़ीरो हो जाएगी, एक स्पेशल केस है, इसीलिए मैंने इसको इस फॉर्म में लिखा है, वरना मैं Q plus Q R plus one लिख देता, लेकिन मैं प्लस वन नहीं कर रहा हूँ, मैं प्लस वन परसेंट साइज़ कर रहा हूँ ताकि नौ का मुझे ज़ीरो मिले, यानी कि मैं नेक्स्ट पे चला जाऊँ। तो मैं यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल सी बात बोल रहा हूँ, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि अगर जो नेक्स्ट वाली इंडेक्स है वो फ्रंट है, नेक्स्ट वाली इंडेक्स फ्रंट है, यानी कि अगर यहाँ तक एलिमेंट्स भरे हुए हैं, मान लो ये पूरा भरा हुआ है, फुल कब होगा ये, जब यहाँ तक एलिमेंट्स भरे होंगे एट तक, तो नेक्स्ट वाला ही फ्रंट है, इसका मतलब ये Queue गोल गोल फुल हो चुकी है, सारी स्पेसेस इसकी ऑक्यूपाई हो चुकी हैं। तो मैं यहाँ पर चेक करूँगा कि अगर ये बराबर है किसके, Queue के फ्रंट के, अगर ये बराबर है Queue के फ्रंट के, तब क्या करो, तब यहाँ पर आप प्रिंट कर दो, प्रिंट एफ Queue ओवरफ्लो, ठीक है, ऐसे आप कर सकते हो। आप इसके अंदर एलिमेंट्स नहीं डाल सकते, आ, नहीं नहीं डाल सकते आप इसके अंदर एलिमेंट्स, ठीक है। तो आप इस तरह से Queue ओवरफ्लो या फिर queue is full, queue has been used to its capacity, ये सब चीज़ें डाल सकते हो आप। वरना आप क्या करोगे, एल्स आप यहाँ पर क्या कर सकते हो कि सबसे पहले तो आप क्या करो, Queue के रेयर को, मैं लिखूंगा Queue का जो रेयर है वो इंक्रीमेंट हो जाए। मैं क्या करूँ इसको, मैं यहाँ पर सर्कुलर इंक्रीमेंट लगाऊंगा, मैं कहूँगा Queue का रेयर प्लस वन परसेंट Queue का साइज, परसेंट Queue का साइज, इस तरह से मैं लिखूंगा। मैं कहूँगा जो Queue का रेयर है वो हो जाए सर्कुलर इंक्रीमेंट, तो Queue के रेयर को मैंने सर्कुलर इंक्रीमेंट कर दिया। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, जो मेरी Queue का एरे है, जो मैं एरे यूज़ कर रहा हूँ Queue में, उसके रेयर वाली पोजीशन पर मैं वैल डाल दूंगा, यानी कि वैल्यू डाल दूंगा। और अभी मैं इसको बताता हूँ ये किया क्या है यहाँ पर। तो ये मैंने एल्स बंद किया, ये मैंने फंक्शन यहाँ पर मुझे एक करली ब्रेस लगा के खोलना चाहिए यहाँ पर, और ये भी बंद कर दूंगा। सिंटैक्स खैर हम ठीक कर लेंगे जब हम ये हम लोग वी एस कोड में जाएंगे, तब हम ढंग से देख लेंगे सिंटैक्स को बहुत अच्छी तरह से। लेकिन अभी यहाँ पर मैं समझाना चाहता हूँ कि ये कैसे काम कर रहा है। तो ये जो फंक्शन मैंने लिखा है अभी यहाँ पर, मैं यहाँ पर कर क्या रहा हूँ, ये जो फंक्शन मैंने लिखा है, मैं इस फंक्शन को यूज़ करके इसमें एक वैल्यू डालना चाहता हूँ क्यू में। तो मान लो मैं यहाँ पर डालना चाहता हूँ एक वैल्यू, तो सेवन इलेवन ट्वेल्व के बाद रेयर मेरा ट्वेल्व पे है अभी, मैं यहाँ पर डालना चाहता हूँ एक वैल्यू। तो सबसे पहले मैं चेक करूँगा कि कहीं क्यू फुल तो नहीं हो चुकी है, क्योंकि फुल हो चुकी है तो मैं नहीं डाल सकता, वरना मैं क्या करूँगा, क्यू का जो रेयर है उसको सर्कुलर इंक्रीमेंट करूँगा, इंक्रीमेंट नहीं सर्कुलर इंक्रीमेंट करूँगा। तो मैं सर्कुलर इंक्रीमेंट करूँगा तो दो का तीन हो जाएगा, ठीक है। मैंने सर्कुलर इंक्रीमेंट क्यों किया, डायरेक्ट इंक्रीमेंट क्यों नहीं किया, प्लस वन क्यों नहीं किया, क्योंकि अगर मैं नौ पे होता तो वो दस हो जाता और वो इनवैलिड हो जाता, मैं नौ से जीरो पे आना चाहता था, इसलिए मैंने सर्कुलर इंक्रीमेंट किया। तो इसलिए क्यू का आर जो है वो सर्कुलर इंक्रीमेंट होके जो क्यू का आर होगा वो अब दो से तीन हो जाएगा। तो आर कहाँ पर आ जाएगा, मैं यहाँ पर आप लोगों को मिटा के दिखाता हूँ आर को, जो मेरा आर है वो यहाँ पर आ जाएगा, मैं टू लिखा रहने देता हूँ, आर मेरा यहाँ पर आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर ये मैं टिक्स सारे हटा देता हूँ, ये जो टिक्स लगे हुए हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं अपने आर को ले आऊँगा, तो मेरा आर अभी कहाँ पर आ गया, मेरा थ्री पर आ गया आर। एक बार मेरा आर यहाँ पर थ्री पे आ गया तो मैं ये जो एरे है इसके आर पर वैल्यू को इंसर्ट कर दूंगा। मान लो वैल्यू मेरी एट है, मान लो लेट अस अज्यूम कि मैं एट को इंसर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मान लो मेरी वैल जो है वो एट है, तो मैं यहाँ पर val is equal to eight ही लिख देता हूँ डायरेक्ट से, ठीक है। तो मैं कहूँगा val is equal to eight, मान लो मैं एट इंसर्ट कर रहा हूँ तो एट यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप enqueue कर सकते हो, इंसर्शन कर सकते हो बहुत सारे। तो ये था enqueue करना, ठीक है, इसमें Circular Queue में enqueue करना। तो बड़े आराम से हमने enqueue कर लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और dequeue किस तरह से करेंगे, dequeue भी देखते हैं, dequeue operation भी इंपॉर्टेंट है। तो ये तो enqueue था हमारा, अब dequeue operation देख लेते हैं, ठीक है। dequeue में क्या चेक करते हैं हम, dequeue के में हम ये चेक करते हैं कि यार कहीं ये क्यू खाली तो नहीं है, क्योंकि अगर क्यू खाली होगी तो खाली में से आप क्या निकालोगे यार, खाली डब्बे में से तो कोई निकाल नहीं सकते ना आप, तो आपको चेक करना पड़ेगा कहीं क्यू खाली तो नहीं है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, ज़रा इसको मिटा देता हूँ सारा का सारा, यहाँ पर मैं इरेजर चला देता हूँ पूरा, ठीक है। तो मैं इसको ज़रा मिटा लेता हूँ, ठीक है। ये जो मैंने अभी लिखा है फंक्शन, इसको मैं अच्छे से मिटा देता हूँ, और इसको मिटाने के बाद मैं यहाँ पर dequeue लिखूँगा, ठीक है। जब मैं dequeue करूँगा, आप लोग बताओ यहाँ पर मुझे मेरा क्या निकलेगा, कौन सी वैल्यू निकलेगी मेरी dequeue मैं करूँगा तो, तो मेरा सात निकलेगा, क्योंकि जो सबसे आगे वाला होता है वो निकलता है dequeue करते हैं तो, ठीक है। तो सात रिटर्न करेगा मेरा dequeue function. तो मैं यहाँ पर जल्दी से लिख देता हूँ, वॉइड dequeue लिखूंगा या इंट dequeue लिखूंगा, ये आप लोग को बताना है नीचे कमेंट में, जल्दी से बताओ, वेट कर रहा हूँ आपका, टाइम स्टैम्प लगा देना। ऑब्वियसली इंट dequeue लिखेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा इंट dequeue. यहाँ पर इंट dequeue लिखने के बाद मैं क्या लूँगा, मैं क्यू लूँगा, ठीक है। तो मैं लिखूँगा यहाँ पर struct queue star queue. By reference मैं इसको ले रहा हूँ क्योंकि बाय वैल्यू लूँगा तो मैं चेंज नहीं कर पाऊंगा। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूंगा int val is equal to minus one. मैंने ऐसा क्यों किया, val is equal to minus one क्यों लिखा, ये भी आपको बताऊंगा। बट मैं यहाँ पर चेक करूँगा कि अगर मेरी जो क्यू है वो एम्प्टी है तो मैं ये देखूंगा कि यार ये कहीं एम्प्टी तो नहीं है, क्योंकि अगर ये एम्प्टी है तो मैं इसमें से कुछ निकाल नहीं सकता। एम्प्टी की क्या कंडीशन है इस Circular Queue में, मान लो मैं निकालता गया एलिमेंट्स को, यहाँ से निकाला मैंने, यहाँ से निकाला, यहाँ से निकाला, एक टाइम होगा कि फ्रंट रेयर के बराबर हो जाएगा, वो होगी हमारी एम्प्टी की कंडीशन। तो एम्प्टी की कंडीशन क्या है, क्यू का फ्रंट बराबर हो जाए क्यू के रेयर के, फ्रंट रेयर कर लो, रेयर फ्रंट कर लो, बात बराबर है, ठीक है। तब आप यहाँ पर क्या करोगे, आप यहाँ पर लिख दोगे, प्रिंट करा दोगे कि भाई नहीं निकाल सकते एलिमेंट्स, और आप यहाँ पर लिख दो एम टी क्यू। तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ एम टी क्यू अभी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर प्रिंट करा दिया एम टी क्यू। वरना मैं क्या करूँगा, वरना मैं यहाँ पर लिखूंगा एल्स, वरना आप क्या करें, वरना आप क्या करेंगे, कहाँ से निकालेंगे, फ्रंट से निकालेंगे, ऑब्वियसली फ्रंट से निकालेंगे। सबसे पहले तो फ्रंट को इंक्रीमेंट करेंगे। अच्छा इंक्रीमेंट करेंगे या सर्कुलरली इंक्रीमेंट करेंगे, यार Circular Queue है, सर्कुलर इंक्रीमेंट लगाएंगे। तो सर्कुलर इंक्रीमेंट जो है वो यहाँ पर हम करेंगे, और हम यहाँ पर क्यू का जो फ्रंट है उसको सर्कुलर इंक्रीमेंट करेंगे। कैसे करेंगे सर्कुलर इंक्रीमेंट, यार फॉर्मूला लिखा है था plus one percent size, simple, plus one percent size, as simple as that. बहुत सिंपल है ये तो। बस ये है कि सर्कुलर इंक्रीमेंट से जीरो वन होता है, वन टू होता है, two three, three four, four five, five six, six seven, seven eight, eight nine और नाइन जीरो हो जाता है। ये, ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, नाइन जीरो हो जाता है, ठीक है, सर्कुलर इंक्रीमेंट करने से। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं वैल को चेंज करूँगा। वैल को क्यों चेंज करूँगा, क्योंकि अब मैं ये वैल्यू रिटर्न करूँगा, कौन सी वाली, ये वाली रिटर्न करूँगा, जहाँ पर मैंने फ्रंट मूव कर दिया वो वैल्यू रिटर्न करूँगा। तो मैं कहूँगा val is equal to queue के एरे पर, क्यू के एरे पर जो फ्रंट पर वैल्यू है, तो जो फ्रंट पर वैल्यू है वो। तो यहाँ पर अगर मैं इसको, इसको कंप्लीट कर देता हूँ और मैं रिटर्न कर दूंगा वैल, रिटर्न कर दो वैल, तो ये रिटर्न हो जाएगा वैल, ठीक है, वैल्यू रिटर्न हो जाएगी। अच्छा एक बात बताओ आप लोग मेरे को कि यहाँ पर कैसे होगा ये काम। मैं अगर इसको अभी इरेजर ले लूँ एक, ठीक है, मैं यहाँ पर एक इरेजर ले लेता हूँ और मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा फ्रंट को मिटाओ, फ्रंट को मिटाओ और फ्रंट को आगे बढ़ा दो और वहाँ का एलिमेंट हटा दो। तो फ्रंट यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब वो जो फ्रंट वाली स्पेस खाली जो एक छोड़ते हैं हम क्यू में, वो ये बन गई है, ठीक है। और मैं इसको साफ कर सकता हूँ इसको, ठीक है। और मैं जो शेड कर रहा हूँ ना, मैं फ्रंट को शेड कर रहा हूँ। क्यों कर रहा हूँ शेड? क्योंकि ये हमेशा खाली रहता है, फ्रंट हमेशा Circular Queue में खाली रहता है, ठीक है। हमने ये Queue एम्प्टी की कंडीशन देखी, हमने Queue फुल की कंडीशन भी देखी थी अभी, हमने जब enqueue देखा था तो यार फुल की कंडीशन ये थी कि अगर आप सर्कुलर इंक्रीमेंट करके ये देखते हैं कि जो आपका रेयर है वो फ्रंट के बराबर हो जा रहा है, तो वो Queue फुल की कंडीशन है। यानी कि अगर आप रेयर को सर्कुलर इंक्रीमेंट करते हैं और वो फ्रंट पे पहुंच जाता है तो उसको बोलते हैं Queue फुल है, आप इसमें एलिमेंट नहीं डाल सकते, ठीक है। तो ये था enqueue, dequeue। अगर आप चाहें तो इनको अलग-अलग ऑपरेशंस करके भी बना सकते हैं, अलग-अलग फंक्शंस बना सकते हैं इनको। ये आपका बन जाएगा इज़ एम्प्टी, ये एक आपका इज़ एम्प्टी फंक्शन अलग से आप चाहें तो बना सकते हैं इसको, इज़ फुल इज़ एम्प्टी अलग-अलग बना सकते हैं, जैसे कि हमने स्टैक में और हमारी जो लीनियर Queue थी उसमें देखा था, तो आप वैसा भी कर सकते हो, ठीक है, ये आपकी मर्जी होगी। तो अभी यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि वी एस कोड में चलेंगे अगले वीडियो में और इस चीज़ को कोड करेंगे, पूरा Circular Queue को ढंग से एक जगह पर एक फाइल बनाएंगे Circular Queue की, और वहाँ पर सारे ऑपरेशंस लिखेंगे, enqueue लिखेंगे, dequeue लिखेंगे, और वो वीडियो ना थोड़ा क्विक रखेंगे, थोड़ा ऐसा रखेंगे कि जल्दी जल्दी, क्योंकि यार हमने Circular Queue काफ़ी समझ लिया है, मुझे नहीं लगता कि यार अब किसी को दिक्कत होगी Circular Queue में। बट लास्ट वीडियो में मैंने पूछा था कि यार आपको कमेंट में लिखना है, मैंने ये बोला था कि कमेंट में लिखना है कि Circular Queue समझ में आया या नहीं। बहुत कम लोगों ने लिखा, इनफैक्ट दो ही कमेंट देखे मैंने अभी तक, किसी ने नहीं बताया, किसी ने भी नहीं बताया कैसा लगा आप लोगों को। यार प्लीज़ मुझे बताओ नीचे कमेंट में कैसा लग रहा है आप लोगों को, Circular Queue समझ में आया कि नहीं। प्लीज़ इस क्वेश्चन का आंसर करना, मैं आपको प्लीज़ बोल रहा हूँ, ज़रूर करना आंसर, इग्नोर मत करना मेरी बात को। और आई होप कि यार ये वीडियो के बाद तो यार क्लियर हो ही गया होगा Queue आप लोगों को। अगर आप लोगों ने मेरी जो डेटा स्ट्रक्चर्स की playlist है वो एक्सेस नहीं करी है तो ज़रूर कर लेना यार एक्सेस उसको, डेटा स्ट्रक्चर्स की playlist को, उसमें मैंने सारे वीडियोस ऐड किए हुए हैं। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने यहाँ क्लिक करके इसको बुकमार्क को सेव नहीं किया वो कर लेना। वीडियो को लाइक करना मत भूलना प्लीज़। मुझे पता है कि आप लोगों के लिए वीडियो को लाइक करना जो है ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, कर देना, दबा देना लाइक बटन। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.